हेलो एवरीवन, आप देख सकते हैं हम माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल को स्टार्ट कर रखे हैं और माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल के अंतर्गत आज इस क्लास में हम आपको सिखाएंगे यहाँ पे shortcuts of M S Excel. M S Excel के शॉर्टकट्स में सबसे पहला यहाँ पे शॉर्टकट्स आप देखोगे, मैंने राइट किया है स्पेलिंग के लिए। यहाँ पे शॉर्टकट है alt plus R plus S. Okay, अब देख सकते हैं यहाँ पे कुछ मैंने वर्ड को टाइप किया, जैसे फॉर एग्जांपल यहाँ पे देखिए ए बी वर्ड है, एक ए बी वर्ड है और मुझे अभी इसकी स्पेलिंग चेक करना है, तो क्या शॉर्टकट प्रेस करना होगा हमें, यहाँ पे अल्ट के साथ आर प्लस एस बटन को प्रेस करना है। ठीक है, सो अभी देखिए हम प्रेस कर रहे हैं बटन को, यहाँ पे अल्ट बटन को प्रेस कर रखा है मैंने, आर को एक बार प्रेस किया और इसके बाद एक बार एस को प्रेस कर दूंगा तो आप देखोगे कि एक डायलॉग बॉक्स यहाँ पे ओपन हो जाता है और इसमें लिखा है do you want to continue checking at the beginning of the sheet. ठीक है, स्पेलिंग को चेक करने के लिए शुरू से कह रहा है, तो आप यस पे क्लिक कर दो। जैसे ही आप यस पे क्लिक करोगे तो एक डायलॉग बॉक्स ओपन हो जाएगा, ये देखो कुछ इस तरफ का। और यहाँ पे आपने देखा यहाँ पे यहाँ पे लिखा है ऊपर नॉट इन डिक्शनरी और जो वर्ड सेलेक्टेड है यहाँ पे C O P U T R और सजेशन में यहाँ पे मिल रहा है कि जो ये वर्ड लिखा गया है इसका कोई मीनिंगफुल वर्ड जो होगा सजेस्ट करके नीचे आपको दिखा रहा है, जैसे कि कंप्यूटर। आप इसे सेलेक्ट कर सकते हो और चेंज पे क्लिक कर सकते हो। जैसे चेंज पे क्लिक करोगे तो जो स्पेलिंग यहाँ पे आपको राइट किया गया दिखाई दे रहा है, ऑटोमेटिकली यहाँ पे ये क्या हो जाएगा, चेंज हो जाएगा और स्पेलिंग यहाँ पे सही हो जाएगी। आप देख सकते हैं कि इसकी स्पेलिंग यहाँ पे सही हो चुकी है और अगला वर्ड यहाँ पे सेलेक्टेड हो चुका है। देख सकते हैं M S C H I N लिखा हुआ है, जबकि ये स्पेलिंग आपके यहाँ पे डिक्शनरी में नहीं होती है। नीचे देखो आप सजेशन में यहाँ पे लिखा है M S C H I N E, just इस पर क्लिक करके चेंज कर दीजिएगा तो ये भी स्पेलिंग आपकी सही हो जाएगी। और ऑलरेडी डिवाइस की स्पेलिंग सही है इसलिए कह रहा है स्पेल चेक कंप्लीट। ठीक है, आपने पूरी की पूरी इस डॉक्यूमेंट में स्पेलिंग को चेक कर दिया है, सारी स्पेलिंग सही हो चुकी हैं। तो इस तरीके से आप स्पेलिंग के शॉर्टकट्स का उपयोग कर सकते हो, यानी कि अल्ट आर प्लस एस का। और आप अपने डॉक्यूमेंट पर अगर कोई मिस्टेक, अगर कोई स्पेलिंग आप राइट की हो तो उसको आप यहाँ पे सजेस्ट कर सकते हो और आप उसे सही कर सकते हो। ओके, आइए अगले शॉर्टकट्स को देखते हैं। अगला शॉर्टकट यहाँ पे थीसार्स का है, देख सकते हो आप यहाँ पे राइट किया गया है थीसार्स और शॉर्टकट है इसकी अल्ट के साथ आर प्लस ई। अगर आप किसी वर्ड से रिलेटेड आपको जानकारी चाहिए, मान लीजिए यहाँ पे बेटर राइट किया, यहाँ पे टारगेट राइट किया मैंने, तो अगर मैंने बेटर को सेलेक्ट किया और इस शॉर्टकट का उपयोग करूँगा तो बेटर से रिलेटेड कई सारे वर्ड आपको यहाँ पे साइड में मिल जाते हैं। तो आप अल्ट बटन को प्रेस करो, आर को एक बार प्रेस करना है, फिर इसके बाद ई को प्रेस कर दीजिए। ठीक है, जैसे आप प्रेस करोगे तो आप देखो कि साइड में यहाँ पे बेटर से रिलेटेड ऑप्शंस आपको यहाँ पे मिल जाएगा, जैसे कि हेल्थियर, इम्प्रूव्ड, वेल, ठीक है, कुछ इस तरीके के वर्ड आपके सामने यहाँ पे, ठीक है, मिल जाते हैं। ठीक है, अगर मैं टारगेट को सेलेक्ट करके यहाँ पे क्लिक कर देता हूँ, यहाँ पे इसी शॉर्टकट को अल्ट बटन के साथ आर को प्लस ई को प्रेस करूँगा तो सेम ही आप देखोगे कि यहाँ पे रिजल्ट आपको यहाँ पे मिलेगा। अल्ट को प्रेस किया हूँ, आर को प्रेस कर दूंगा और ई को प्रेस कर दूंगा तो टारगेट से रिलेटेड ऑप्शन मिलेगा, बोर्ड, मार्क, गोल, देख सकते हो ये सब वर्ड आपके पास यहाँ पे मिल रहे हैं। ओके, जो कोई भी वर्ड आप सेलेक्ट करते हो, जैसे कि टारगेट को ही मैंने सेलेक्ट किया था और अल्ट को बटन को दबाया था, आर को, फिर इसके बाद ई को प्रेस किया था, तो देखा कि यहाँ पे टारगेट से रिलेटेड वर्ड आपको यहाँ पे मिल रहे हैं। अगर मान लीजिए कि कोई वर्ड इसमें से कोई भी वर्ड आपको यहाँ पे इंसर्ट करना है तो सिंपली आप यहाँ पे क्लिक करके कॉपी कर सकते हो या फिर इंसर्ट पे क्लिक करोगे तो यह वर्ड आ जाएगा। ठीक है, तो टारगेट से संबंधित ये सारे वर्ड आपको यहाँ पे डिस्प्ले हो रहे हैं। ओके, नेक्स्ट यहाँ पे देखोगे तो लिखा गया स्मार्ट स्मार्ट लुकअप। ठीक है, स्मार्ट लुकअप का क्या काम होता है ये देखो आप यहाँ पे, यहाँ पे दो मैंने टर्म लिखा है, मैंने यहाँ पे दो शब्द लिखा है, एक कंप्यूटर शब्द है, दूसरा यहाँ पे मैंने सीपीयू राइट किया है। अगर मुझे सीपीयू के बारे में या कंप्यूटर के बारे में कोई भी नॉलेज चाहिए तो सिंपली मैं स्मार्ट लुकअप ऑप्शन का उपयोग कर सकता हूँ। इसके लिए मुझे अल्ट बटन के साथ आर प्लस आर का उपयोग करना पड़ेगा। तो ठीक है, मैं यहाँ पे कंप्यूटर को सेलेक्ट कर लेता हूँ या फिर सीपीयू को ऐसे सेलेक्ट कर लिया हूँ, देख सकते हो। और सिंपल है, आपको अपना इंटरनेट कनेक्शन को जारी रखना है और इस शॉर्टकट का उपयोग कर लेना है। केवल आप अल्ट बटन को दबा के रखो, आर को एक बार प्रेस करो और फिर एक बार आर को प्रेस कर दोगे, जैसे ही प्रेस करोगे तो देखो इधर कुछ लोडिंग होगा आपका यहाँ पे, और थोड़ी देर में आपको यहाँ पे लोडिंग होने के बाद सीपीयू की पूरी जानकारी आपको यहाँ पे मिल जाएगी। ओके, आप देखो मैंने सीपीयू को सेलेक्ट किया था तो सीपीयू, सीपीयू के बारे में आपको यहाँ पे इंफॉर्मेशन मिली कि सीपीयू का full form central processing unit होता है। ये central processing unit is also called the central process central processors, main processor are the just a processor, it is the most important processor in the given computers. ठीक है, it is electronic circuit executed instructions. ठीक है, देख सकते हो कि इससे रिलेटेड आपको ऑप्शन यहाँ पे मिला। अगर सपोज दैट कि मैं कंप्यूटर को सिलेक्ट करता तो कंप्यूटर से रिलेटेड मुझे यहाँ पे क्या मिलता, ऑप्शन मिल जाता। आप देखो मैं आपको कंप्यूटर से रिलेटेड ऑप्शन को यहाँ पे दिखाता हूँ। जैसे कि मैंने कंप्यूटर को सेलेक्ट कर रखा है और सिंपली मैंने इसी शॉर्टकट का उपयोग किया, अल्ट के साथ आर बटन को दबाया, फिर आर को प्रेस कर दूंगा तो आप देखो कि यहाँ पे कि अभी लोडिंग यहाँ पे चल रहा है। थोड़ी देर में कंप्यूटर से रिलेटेड आपको इन्फॉर्मेशन देख सकते हो यहाँ पे मिल गया। कंप्यूटर्स के बारे में बताया कि an electronic device for the storing and processing data typically in the binary format according to the instruction given it in the variable program. ठीक है, तो जो कोई भी वर्ड आप यहाँ पे राइट करोगे उस वर्ड से रिलेटेड आपको ऑप्शन यहाँ पे क्या होगा, मिल जाएगा। किसके द्वारा, स्मार्ट लुकअप के माध्यम से। सो आई होप आप लोग को वीडियो अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, साथ में बेल आइकन को हिट कर दीजिएगा। Okay, thanks for watching this video. See in the next video.